हेलो फ्रेंड्स, आज मैं one pot chicken बनाने वाली हूँ, जो बहुत ही क्विक एंड सिंपल है। सबसे पहले मैंने ऑयल गरम कर लिया है, मस्टर्ड ऑयल डाला है। आप कोई सा भी ऑयल इसमें यूज़ कर सकते हो। जब ऑयल हल्का सा अच्छा सही से गर्म हो जाए, तब चिकन को वॉश करके डाल दीजिएगा इसमें। मैंने हाफ़ के जी चिकन लिया है। ऑयल आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें आप सॉल्ट डाल दीजिए। हाफ़ टी स्पून मैंने सॉल्ट डाला है। और इसमें one teaspoon ginger garlic paste डाला है मैंने। और हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून है। मिर्चा पाउडर हाफ़ टी स्पून है। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। फुल फ्लेम पर कीजिएगा कि अच्छे से पक जाए इसमें। इसको भूनना है। और मैंने वन कप इसमें अनियन डाला है, बहुत फाइन चॉप किया है। ये चिकन ऐसा है कि एक ही बार में, एक ही पॉट में आप सब कुछ बना सकते हो एक ही बार में। और ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होता है। इसे फुल फ्लेम पर आपको 10 से 12 मिनट तक रोस्ट करना है। और अनियन को बहुत ही फाइन मैंने चॉप किया था। आप इसे कवर कर दीजिएगा कुछ देर के लिए, दो से तीन मिनट के लिए, जब प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए ऑयल सेपरेट हो चुका है। इसे थोड़ा स्टर करना है। ये देखिए, अभी थोड़ा थोड़ा प्याज खड़ी खड़ी है कहीं कहीं तो मैं इसे दोबारा से कवर करूँगी। फिर से एक दो मिनट बाद मैं इसे ओपन करूँगी। ये देख लीजिए ऑयल पूरे तरीके से सेपरेट हो चुका है। थोड़ा सा मैं इसे स्टर करूँगी। ये देखिए हो चुका है, चिकन की जो स्मेल थी वो निकल चुकी है। अब मैं इसमें एक तेज पत्ता डालूँगी और दो हरी मिर्चों को बीच से मैंने कट कर लिया था और एक मुट्ठी धनिया पत्ती है। और टमाटो को मैंने दो टमाटर ली, दो टमाटर लिया था, उसे फाइन चॉप कर लिया था। वन चम्मच जिंजर पेस्ट, वन चम्मच गार्लिक पेस्ट था। हाफ़ टी स्पून अगेन हल्दी मैंने डाली है। वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर है। टू टीस्पून मैंने कोरिएंडर पाउडर डाला है। और थोड़ा सा ये चिकन मसाला है जो मेरा ख़ुद का बना हुआ है। आप कोई सा भी मसाला इसमें डाल सकते हो। मैंने वन थर्ड टी स्पून डाला है। अब मैं इसे अच्छे से स्टर करूँ, कर दूँगी और इसे मिक्स करना है। थोड़ा मैंने वाटर डाला है, दो से तीन टेब, टेबल स्पून डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं, ताकि ये मसाले अच्छे से रोस्ट हो जाए, भुन जाए।
ये देख लीजिए फ्रेंड, अब इसे कवर करना है चार से पाँच मिनट के लिए। इसे भूनना है, फिर पाँच मिनट बाद मैं कुकर खोल, कवर हटा दूँगी। ये देखिए, फिर से मैंने स्टर किया है, फ्लेम बिल्कुल फुल है, हाई फ्लेम पे मैं कर रही हूँ। और ये देखिए, मैंने जब मैं ढक्कन कवर कर रही हूँ तो फ्लेम को लो कर दे रही हूँ। मैंने दोबारा से कवर किया था दो मिनट के लिए, फिर से मैंने खोल दिया है ढक्कन। अब इसे अच्छे से फिर से स्टर करना है। इसमें सॉल्ट डालना है क्योंकि मैंने सॉल्ट थोड़ा डाला था, हाफ़ टी स्पून डाला था। अब मैं हाफ़ टी स्पून और डाल रही हूँ इसमें सॉल्ट। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए ताकि नीचे से जो मसाला है वो चिपके ना। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और ये देखिए, मैंने अगेन फिर से मैं रोस्ट कर रही हूँ इसे बहुत अच्छे से। फ्रेंड्स, आपके यहाँ कोई मेहमान आ जाए तो बहुत क्विक रेसिपी है ये, आप बहुत जल्दी बना सकते हो। ये देख लीजिए, मैंने आपको बड़ा करके दिखाया है। ऑयल जो है वो सेपरेट हो चुका है। देख लीजिए आप, पास से भी देख लीजिए, ऑयल बहुत अच्छे से अलग हो चुका है, मसाले सारे भून चुके हैं। देख लीजिए, कलर भी ठीक ठाक आ गया है। मैं हाफ चम, हाफ कप ऑफ वाटर का डाल रही हूँ इसमें। थोड़ा सा स्टर कीजिए। जब मिक्स हो जाए तब इसमें कुकर की, कुकर का ढक्कन लगा दीजिए। एक सीटी होने के बाद फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा, फिर फोर विसल के बाद बंद कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ था। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए। और अगर आप चाहते हो कि मैं आप तक कोई और रेसिपी बना बना कर शेयर करूँ तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ये देख लीजिए, मैंने फोर विसल के बाद, लो मीडियम के बाद जब मैंने खोला, कुकर ठंडा हो चुका था। कुकर खोलने के बाद मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया है, फुल फ्लेम है। ये देख लीजिए, बहुत अच्छे से मैंने मसालों को भून दिया है, चिकन भी गल चुके हैं बहुत अच्छे से। अब ये सर्विंग के लिए तैयार है। बहुत जल्दी, बहुत ही आसान से ये बैचलर बच्चे कोई भी बना सकता है, ये बहुत ही अच्छा होता है। ये देख लीजिए कलर कितना प्यारा सा आया है। आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हो, मैंने नहीं डाला था। अब चलिए इसे खाइए और देखने के लिए thank you, bye bye friends.